हाय एवरीवन, स्वागत है आपका education Ashok यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपके पास फेसबुक पेज है, आपके पास यूट्यूब चैनल है, आपके पास वेबसाइट है, ब्लॉगिंग है, आपके पास जो भी जिस तरीके का ऑनलाइन सोर्सेस है, तो आप यहाँ पर microsoft office word पर किस तरीके से qr code जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पर बने रहिए अंत तक। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों, बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, यहाँ पर देखिए मेरे पास एक यूट्यूब चैनल का लिंक है। इस लिंक के थ्रू आप यहाँ पर microsoft office word पर बड़ी आसानी से qr code जनरेट कर सकते हो। तो उसके लिए तो सबसे पहले आपको Microsoft Word 2019 वर्जन का होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप टेन, सिक्सटीन, सेवन इस तरीके का वर्जन वगैरह आप यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पर आप ये qr code जनरेट नहीं कर सकते हो। सिंपली आपको आप आपके पास का word अपग्रेड करना है। दोस्तों, यहाँ पर देखिए, उसके लिए सबसे पहले आपको इंसर्ट बटन पर क्लिक करना है, इंसर्ट मेनू पर। मैं यहाँ पर word 2019 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर इंसर्ट के अंदर क्लिक करूँगा। इंसर्ट के अंदर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ढेर सारे ऑप्शन Microsoft office Word ने चेंज किया है दोस्तों, अपग्रेड किया है। यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर एक ऑप्शन है गेट एड इंस के अंदर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करते हुए, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए इसके अंदर क्लिक करता हूँ। इसके अंदर क्लिक करने के बाद यहाँ पर office एड इंस यानी कि स्टोर है दोस्तों office का। यहाँ से आप कोई भी एक स्टोर यूज़ करते हो उसको आप यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हो। यहाँ पर देखिए ढेर सारे स्टोर अवेलेबल है दोस्तों, विकीपीडिया, मोबाइल डेटा कलेक्शन, ढेर सारे ऑप्शन है। सिंपली आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए जाइए। मैं आपको आज के टॉपिक पर सिंपली qr code किस तरीके से जनरेट करते हैं वो टॉपिक पर बात करने जा रहा हूँ। उसके लिए आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर देखिए qr फॉर office के अंदर क्लिक करना है। सिंपली आपके पास यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐड का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए वन मोमेंट और सिंपली आपको यहाँ पर कंटिन्यू के अंदर क्लिक करना है। कंटिन्यू के अंदर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए डायरेक्टली इस तरीके का qr office फोर का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। उसके बाद इसको आप क्लोज भी कर सकते हो। यहाँ पर आपने जो भी ऐड किया था वो यहाँ पर आपको दिखेगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए रिसेंटली यूज एड इंस बोलकर यहाँ पर है। इस तरीके का आपने यहाँ पर कोई भी एक ऐड इंस किया है तो बड़ी आसानी से आप यहाँ से भी ऑपरेट कर सकते हो। सिंपली आपके पास यहाँ पर क्लिक करना है दोस्तों, यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज आपको सिंपली डायरेक्टली उस जगह पर जाकर भी काम कर सकते हो। फिलहाल के लिए तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, अभी मैंने इसको क्लोज किया था और यहाँ पर क्लिक करता हूँ qr फॉर office के अंदर। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है। सिंपली मेरा पास ये लिंक है, इस लिंक को आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए, यहाँ पर देखिए कॉपी, और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर बिंग डॉट कॉम के अंदर यहाँ पर देखिए यहाँ पर उसको पेस्ट करना है। यहाँ पर इस तरीके से राइट क्लिक करते हुए पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए qr code ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ चुका है। अब आपको यहाँ पर बैकग्राउंड कलर, कलर वगैरह, साइज वगैरह एडिट करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो। यहाँ पर देखिए कलर का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करते हुए आपको जो भी कलर का qr code चाहिए तो यहाँ से आप अपग्रेड कर सकते हो। दोस्तों मैंने रेड कलर का यहाँ पर चूज़ किया तो रेड कलर हुआ है। अब मैं यहाँ पर ब्लू कलर का करता हूँ तो ब्लू कलर का हुआ है। मैं यहाँ पर ब्लैक कलर करना चाहता हूँ तो ब्लैक कलर हुआ है यहाँ पर देखिए। और उसके बाद मैं यहाँ पर येलो कलर का करना चाहता हूँ तो येलो कलर का हो चुका है। अब जिस तरीके का कलर भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ से भी इस तरीके से पिक कर सकते हो कौन सा कलर चाहिए, इस तरीके से ड्रैग वगैरह करते हुए भी आप यहाँ पर पिक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सेट कलर कर सकते हो। इस तरीके से देखिए यहाँ पर भी कलर चेंज हो चुका है। मैं फिलहाल के लिए तो यहाँ पर रेड कलर ही कर लेता हूँ। और उसके बाद आपको बैकग्राउंड कलर वगैरह भी चेंज करना है तो इस तरीके से कर सकते हो। ढेर सारे बैकग्राउंड कलर है दोस्तों यहाँ पर देखिए। फिलहाल के लिए तो व्हाइट कलर ही अच्छा लग रहा है, मैं फिलहाल के लिए तो व्हाइट कलर यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ साइज़ का ऑप्शन है, यहाँ से भी आप इस तरीके से स्लाइड करते हुए आपको साइज़ वगैरह इंक्रीज कर सकते हो। आपको कितना साइज़ चाहिए यहाँ से इंक्रीज कर, इंक्रीज कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर भी आप हाई क्वालिटी का चाहिए, मीडियम क्वालिटी का चाहिए, लो क्वालिटी का चाहिए तो यहाँ से भी काम कर सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए तो यहाँ पर हाई क्वालिटी का क्लिक करूँगा और हाई क्वालिटी का क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए हाई पर आ चुका है। और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इंसर्ट के अंदर क्लिक करना है। इंसर्ट के अंदर क्लिक करने के बाद तुरंत यहाँ पर देखिए qr code जनरेट हो चुका है। इसको तो आप सबसे पहले फॉर्मेट के अंदर क्लिक करते हुए यहाँ पर रैप टेक्स्ट के अंदर क्लिक करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आप इस qr code को जहाँ पर भी ड्रैग कर सकते हो बड़ी आसानी से। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जनरेट हो चुका है दोस्तों qr code. और उसके बाद इसको क्लोज कर सकते हो। इस तरीके से आप बड़ा भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो, आप जनरेट कर सकते हो। इसको आप मोबाइल से स्कैन करते हुए भी आप यहाँ पर रीड डायरेक्टली वहाँ पर यूट्यूब चैनल के अंदर पहुँच सकते हो इसी तरीके से। और उसके बाद सिंपली इसको यहाँ पर फाइल के अंदर क्लिक करते हुए सेव एज के अंदर क्लिक करते हुए आपको इसे सेव भी कर सकते हो, एक पीडीएफ फॉर्मेट पर भी सेव कर सकते हो। यहाँ पर देखिए पीडीएफ का फाइल है, मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करते हुए डेस्कटॉप पर फिलहाल के लिए रख देता हूँ। यहाँ पर qr टाइप कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर सेव के अंदर क्लिक करता हूँ। सेव करने के बाद दोस्तों तुरंत यहाँ पर पीडीएफ फाइल पर भी ये आ चुका है। इसको आप स्कैन करते हुए किसी के पास शेयर कर सकते हो बड़ी आसानी से। इस तरीके से इस तरीके से आप microsoft office word पर qr code जनरेट कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोगों का आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पर किसी नए टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार।